तकनीक के इस दोर में क्या आप अभी भी manual diary पर ही अपने सारे code cases maintain करते हैं तो आईए आज जानते हैं कि किस तरह से आप बड़ी आसानी से भारत के किसी भी district court या फिर high court के अपने सारे cases अपने mobile पर ही ना सिर्फ save कर सकते हैं बलकि वो auto update भी होते रहेंगे तो आईए शुरू करते हैं नमशकार legal knowledge के segment में मैं advocate गौरोतिवारी आपका स्वागत करता हूँ यह हम कानून से जुड़े विभिन जटिल विश्यों को सरल और रोचक धंग से आपके सामने लाते रहते हैं इसलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर bell icon पर क्लिक करना न भूलें ताकि हमारे नए वीडियो का notification आपको मिलता रहे आईए शुरू करते हैं मित्रों अब आप घर बैठे ही भारत के किसी भी district court या फिर high court के किसी case का status जान सकते हैं judgment डाउनलोड कर सकते हैं या फिर सुनवाई की अगली तारिक भी जान सकते हैं इसके लिए आपको करना ये है कि आपको अपने phone के play store से e-court नाम की एक application को डाउनलोड कर लेना है e-court भारत सरकार के राश्टी या सूचना प्रोध्योगी की मंत्राले NIC द्वारा विकसित एक mobile application है जो देश भर के विभिन अदालतों में चल रहे मामलों की जानकारी उपयोग करता को निशुल्क प्रदान करता है Friends, इस segment में हम इस application के कई hidden features के बारे में बताएंगे जो आपके बहुत काम आने वाले हैं इसलिए वीडियो को बिना skip किये अंतर तक देखें एप्लिकेशन को डाउनलोड करने के बाद simply इसको open करना है अब सबसे पहले उपर corner में ही आपको तीन line दिखाई देंगी इसको touch करना है टच करते ही एक menu आपके सामने खुल जाएगा इसमें आपको setting के option पर click करना है यहाँ आपको तीन option दिखाई देंगे district court, high court और both आप अपने अनुसार किसी विकल्प का चैन कर सकते हैं जैसे मैं both option को select कर लेता हूँ अब आपको district court या high court का विकल्प ऊपर ही दिखने लग जाएगा अब district court या high court में से किसी एक का चैन करें तत्पस्चात दिये गए विकल्पों में से case status का चैन करें इसके बाद क्रमशह अपने प्रदेश वजिले का चैन करें अगर आप high court के विकल्प का चैन करते हैं तो क्रमशह high court वबेंच का चैन करें अब आपके सामने कई विकल्प जैसे की case number, fir, party name, advocate name दिखाई देंगे आप अपने अनुसार किसी भी विकल्प को चुन सकते हैं उपलब्ध ब्योरा भर कर सर्च पर क्लिक करें और कुछ ही पल में सारी जानकारी आपके सामने होगी अब आपको उपर corner में ही add to my case का विकल्प दिखाई देगा जिस पर क्लिक करते ही वह case सेव हो जाएगा अब जब भी कभी आपको case status देखना हो तो पूरे process को follow करने की आविशक्ता नहीं है आपको केवल उपर corner में ही दिये गए my cases पर क्लिक करना है और आपके save किये cases आपके सामने होंगे और सिर्फ यही नहीं ये auto update भी होते रहेंगे मित्रों आशा है e-code app से जुड़ी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपके कोई सवाल या सुझाव हों तो हमें comment box में जरूर बताएं ऐसी ही रोचक और उपयोगी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं एक और नए वीडियो में ऐसी ही उपयोगी जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार